क्या आप Redmi Note 7 Pro खेरिदना चाहते हैं या Redmi Note 7 तो अभी इंडिया में यह रिलिस भी नहीं हुआ है अभी तक यह चाइना में लॉंच हुआ है एंड इसका एक भीडियो भी मैंने किया है बहुत ही अच्छा फोन है 48 Megapixel कैमरा है लेकिन अगर आप इस फोन के बारे में यहां पर सुनेंगे आपको उतना भी ज्यादा excitement नहीं रहने वाला Redmi Note 7 के लिए क्यूंकि एक बीस्ट यहां पर लॉंच होने वाला है बहुत ही जल्दी और वह है रियल्मी 3 यह गाइस रियल्मी का जो धर्ड जनेरेशन है वह बहुत ही जल्दी यह पर लॉंच होने वाला है इसमें भी आपको 48 Megapixel कैमरा देखने को मिल सकता है और यह मैंने कुछ आर्टिकल में देखा है और यह बात ऑफिशेली एनाउंस किया है मादफ सेट ने जो की ह है रियल्मी का CEO और इस फोन में आपको देखने को मिल सकता है हिल्योपी 90 प्रोसेसर और यह जो प्रोसेसर है यह स्नापड़गन 660 से बहुत ही ज्यादा यह पर पावरफुल है मीडिया टेक का जो हिल्योपी 60 है वह स्नापड़गन 636 से ज्यादा पावरफुल था और जो ह है उसको भी बीट करता है कुछ हद तक लेकिन कुछ मामले में यह पर जो जी प्यू में प्यू है वह यह पर स्नापड़गन 660 से इसमें आपको 12 नानोमीटर प्रोसेस देखने को मिलता है उसके साथ यह पर आपको AI फीचर्स देखने को मिलता है बहुत सारे और इसका जो जीप्यू है दोनों ही बहुत ही बेटर है तो यह पर आप अंदाजर लगा सकते इस फोन का जो परफोमेंस है वो कैसा यह पर होने वाला है इसके साथ इसमें आपको जो 48 मेगापिक्जल कैमरा है वो यह पर देखने को मिल सकता है एक्चुली यह 48 मेगापिक्जल नहीं है इसमें जो बायर फिल्टर्स है यारि क्यामरा में आते हैं यहाँ पर क्वाट बायर फिल्टर्स यह उसकिये गया है जिससे 12 मेगापिक्जल कैमरा है वह ही यह पर ज्यादा जो information है उसको gather करके 4 फिल्टर में लेकर जो photos है उसको click करता है लेकिन यह बेसिकलि 12 60 कैसे 48 Megapixel camera को यह पर डिटेट कर पारा है यही इसका लॉजिक है यही इसका जो algorithm है आप जो भी बोलेंगे वह है और यह बहुत ही अच्छा marketing strategy है Xiaomi and Realme का क्योंकि 48 Megapixel नाम पे ही बहुत सरे customers इन फोन्स को यह पर खरीद लेंगे बाइद वह टॉबिक प्राथ है साइट में ज्यादा चला गया हमें तो जो रियलमी 3 है उसमें हिलो पी 90 आ सकता है क्योंकि यही अभी तक जो लेटेस्ट प्रॉइसर है इसमें जो 48 Megapixel camera होने वाला है यह तो officially announce करी दिया है मादव सेट्रे बजट सेक्शन में इतने सारी आपर फोन्स बहुत ही अच्छा-च्छा फोन्स आपर लाउंच हो रहा है confusion हो जाता है यार कौन सा ले बाइदावए यह जो फोन है यह बहुत ही अच्छा यह पर निकल के आता है तो अगर आप ज्यादा excited हो रहा है आप इस फोन के लिए रुक सकता है क्योंकि इसमें जो प्रॉइसर है आपको थोड़ा से फास्ट देखने को मिल सकता है यह अभी तक नहीं है लेकिन यह यह आपर 80% चांस है इसमें आपको हिल्यूपी ना इंडी देखने को मिलता है तो अबर आल देखा जाए तो यह फोन आपको सपोर्ट करता है आइधिंग यही सेंसेंस रियल्मी 3 में यूज होने वाला है तो आइधिंग जो कैमरा है वो कुछा तक सेमी यह पर होने वाला है लेकिन अगर आप मेरे से सजेशन लेते हैं तो मैं आपको सेट करूँगा रेद्मी नोट 7 क्योंकि इसमें जो अगरा फ्लेश रोलीक है यानि कि अगर आप कस्ट्रों को या पर फ्लेश करना चाहते हैं अपने फोन में तो आपके लिए रेडमी बेस्ट होगा तो यही मेरा सजेशन है तो आप देख सकते हैं आप क्या करेंगे आप वेट कीजिए बहुत ही अच्छा फोन या पर होने बाला है 2019 जैनुरुरी में तो आप भी यूँको देख सकते हैं और रियल्मी के साथ या पर एक लिल्मी का बजट स्क्षेन में एक लांच होने और एक फोन में बी रियल्मी ऐस इस के नाम पे यह पर लौश होने बाला है तो आप उसको चिकाउट कर सकते हैं तो आप यू गाइज यू लाइक दिस वीडियो अगर ये विडियो आपका चल गए ते चनल को जरू सब्स्राइब करो बिल आइकन को प्रेस करो तो मिलताव से निक्स वीडियो में जय हिंद बन में मात्रम